Hello and welcome to my channel. और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आलू परवल की बहुत ही मसालेदार टेस्टी सब्जी जो कि बनेगी प्रेशर कुकर में और बिल्कुल आपको हलवाई जैसी लगेगी ये सब्जी, बिल्कुल भी नहीं लगेगी कि आपने इसे प्रेशर कुकर में बनाया है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। सबसे पहले प्रेशर कुकर को आपको अच्छे से गर्म करके डालना है। इसमें दो चम्मच सरसों का तेल। तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो उसमें डाल दीजिए परवल। परवल को थोड़ी देर आपको भून लेना है। उसके बाद उसे निकाल दें। उसके बाद उसी तेल में मैं डाल रही हूँ आलू। आलू के आपके बड़े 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 चंक्स आपको रखने हैं, ऐसे आप दो स्लिट करके आप डाल दें। उसके बाद उसी तेल में मैं डाल रही हूँ यहाँ पे सौंफ, जीरा और सरसों के दाने, कुछ खड़े मसाले, तेज़पत्ता, लाल मिर्च, दालचीनी, बड़ी इलायची, लौंग। अब थोड़ी देर मसालों को एक दो मिनट आप चला लें। उसके बाद इसमें डाल दीजिए प्याज। प्याज को अच्छे से आप थोड़ी देर भुनें। यहाँ पे डाल रही हूँ मैं जिंजर, गार्लिक और ग्रीन चिल्ली का पेस्ट। दो चार मिनट इन सबको अच्छे से मिला लें। उसके बाद इसमें डाल दीजिए टमाटर। टमाटर के साथ मसालों को भी हमें अच्छे से भूनना है। अब यहाँ पे डाल रही हूँ मैं रूटीन के मसाले। सबसे पहले नमक स्वाद अनुसार, हल्दी, थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर। ये कश्मीरी लाल मिर्च है, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। अब आप इन मसालों को अच्छे से टमाटर के साथ आप भून लें। आप चाहे तो दो चार मिनट लो फ्लेम पे ढक के रख दें, आपके मसाले अच्छे से भुन जाएँगे। देखिए मसाला कितना अच्छा भुना है, देखिए कलर देखिए कितना अच्छा आया है। और यहाँ पे अब मैं आलू और परवल डाल दे रही हूँ उसमें। अब दो तीन मिनट आपको आलू परवल के साथ मसालों को चलाना है। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है। अब उसके बाद में दो तीन मिनट आप अच्छे से इसको चला लें। उसके बाद इसमें डाल दीजिए एक गिलास पानी।
अब कुकर को बंद, कुकर को कर दीजिए बंद और दो विसल आने दीजिए फुल फ्लेम पे और लो पे फिर एक विसल आने दीजिए और उसके बाद में आप इसे उठा लें, बंद कर दें। ठंडा हो जाए, उसके बाद में अच्छे से ठंडा हो जाए, फिर आप इसको खोलें ध्यान से। अब इसमें डाल दीजिए थोड़ा सा गरम मसाला और दो तीन मिनट इसको गैस पे लो फ्लेम पे चला लें। देखिए कितना अच्छा कलर आया है, बिल्कुल भी नहीं लग रही है ये सब्ज़ी की कुकर में बनी है, बिल्कुल स्वाद में कोई कमी नहीं है। आप इस सब्ज़ी को ज़रूर ट्राई कीजिए, आप बिल्कुल भी निराश नहीं होंगे। अब यहाँ पे आलू के चंक्स हमने बड़े बड़े रखे थे, आप थोड़े से उसे फोड़ दें, जिससे ग्रेवी जो है थोड़ी सी थिक हो जाएगी। अच्छे से आप उसको थोड़ा सा मैश कर दें, ज़्यादा ना करें, हल्के हाथों से। आपको ये सब्ज़ी बहुत पसंद आएगी, प्लीज़ ये रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को आप Subscribe कर दें। Thank you for watching, like my video, share.